आप सभी तमाम डियरेट के शाथियों आपके अपनी यूटूब चैनल एमिसे क्लासेस डियरेट चैनल पर तो इस वीडिये में आप लोग को प्रिवेस थी एस के कोश्चिन बताएंगे सेशन दोहर 17-19, सेशन दोहर 18-20 और सेशन दोहर 19-21 का जेनरल साइन्स एनि एवेस 2 पेपर, पेपर 10 तो आप लोग कोपी में नोट डाउन कर लिजेगा और अगर आपको चाड़कन डियलेट फानल एक्जाम के तयारी करना है और आप बहतरी नोट्स लेना चाहेंगे और एक्जाम के बहतरी तयारी करना चाहेंगे तो आपके आप लोग को सभी कोशिण को जो है को सब्सक्राइब नोट डाउन कर लिजेगा और इसकी के आप लोगा एक्जाम पैटर्न होगा तो चलिए एक्जाम पैटर्न भी बताएंगे और शाथ ही आप लोगो टीप स्विदेंगे कि तरह सापको एंसर लिखना होगा ताकि आप 90 परसंस अधिक मार्स सामेने विज्या यानि विज्यान साइंस विशे से आप 90 परसंस अधिक मार्स ला सके तो तीन घंटे का समय दे आएगा फूल मार्स लाएगा 60 सेम वही लेकिन इसमें पैटर्न इजम पैटर्न कैसे होगा इसका वह जानना बहुत जरूरी है देखिए प्रते खंड से एक एक प्रसंद चुनकर कूल पांच प्रसंदों के उत्तर दे जिनमें प्रसंद संक्या एक एवन दो अनिवारी है तो यहाँ पे क्या रहेगा देखिए डिनेट के हर एक पेपर में आपको जितना भी सवाल आए 10 आया 8 आया 12 आया 14 आया 15 आया लेकिन आप को प्रते खंड से एक एक प्रसंद चुनना है और प्रसंद संख्या एक एवन दो जो है वानिवारी है मतलब पहला कोशन यहां पर देखिए कि वाट यू मीन बाइ डिमोंस्ट्रेशन मेथोड्स वाटर इट्स मेरिट्स और और वाट इस दे रिलेशन आफ कॉलिटी विद दुनवत्ता के साथ दक्षिताओं से क्या संबंध है दक्षिता को सक्ति पुंच क्यों कहा जाता है तो यह जो सवाल है पहला सवाल यह आपके लिए आनिवार है यानि अथवा देकर है इन दोनों में से को एक को एंसा लिखना है पड़ेगा और कोस्टन में टू भी साइन्स टेक्स पुक कप्षा 6 की विज्ञान पुस्तक के किसी प्रकरन पर एक दिस्त्रित पार्ट युजना तयार करे देखिए कोस्टन नमर्ट 2 में क्या है और यह आपको मेरे तरफ से टिप्स है कि आप लोग चाए साइन्स हो चाए सोसा साइन्स हो चाए मियाथ हो चा क्लास का लेशन प्लान याद कर लिजेगा ठीक है और उसको बढ़िया से बनाईएगा जम में तो आप एक बहत्र मार्स ला सकते हैं तो आप लोग मेरे ख्याल समझ गया पैटन जो पहला कोश्चन होगा फर्स नमबर और सेकेंड नमबर इसमें एक बात्वा दे सकता है याए तीन तीनों मेंसे जो है आपको कोई भी 2 सवाल यानरी प्रस नाइफ में अनिवार लेशन प्लान बनाना ये यह आपको अपड़ेगा अगे दिखेंदे है कि ग्रुप यह जूप यह और यहां पर एक बात बताया प्रते खंट से एक प्रस्थन यानि यहां पे आपका देखिए ग्रूप ए उसके बाद ग्रूप B और लास में देखिए ग्रूप C इस तरह से आपके सामने biology, chemistry और physics का question रहेगा और अलग-अलग group से दो-दो question रहेगा और उन दोरों में से एक question cancel लिखना होगा जैसे गुरूप A में क्या आया हुआ देखिए 2019 के पेपर में 17-19 के पेपर में What do you mean by energy? Explain the kinds of energy with examples उर्जा से आप क्या समझते हैं उर्जा के परकारों का सोधारन वर्नन करें Question number 4 दिख लेते हैं Discuss about different sources of light परकास के बीविने सोधों का वर्नन करें इन दोनों में से कोई एक आपको गुरूप A से उठाना है और answer लिखना है गुरूप B में भी आपका वही से दो question रहेगा कोई भी एक answer लिखना पड़ेगा क्या था तो गुरूप B में 19 के पेपर देख लेते हैं What do you mean by mixture and compound? What is the difference between mixture and compound? Explain with example योगिक और मिस्रन साब क्या समझते है योगिक और मिस्रन में क्या अंतर है सोधारन वर्नन करें Question number 6 What are the reasons of water pollution? How can water be prevented from being polluted? जल पर्दुशन के क्या कारण है? जल को पर्दुशित होने से कैसे रोका जा सकता है? ठीक है? अगला देखें C section में यहाँ पर जिस दो question है इन विसे को भी आपको दो एक answer लिखना पड़ेगा ग्रूप C में देखें जो भी सवाल है का दो रहेगा तो आपको एक ही answer का देना है यहाँ परते खंड से परते ग्रूप से एक है question यहाँ पर आपको select करना है लेकिए परसंग परसंग के एक और दो जो है आपके लिए आनिवार हो रहेगा साथ नमर में दिख लिएते है what do you mean by animal cell and plant cell what are the similarities and differences between animal and plant cells जन्तु कोसिका और बनस्पति कोसिका से आप क्या समझते है जन्तु में बनस्पति कोसिकाओं में क्या समनता है और असमनता है question number 8 balance is necessary in nature explain this statement परकृति में संतुलन आवश्चक है इस कथन के व्याख्य करें चलिए उसके बाद दोहर बीस का question सेसन दोहर बीस में क्या question आया था सामेन विज्यन से देख लेते है बाकि आपको अलग अलग group से question लिखना पड़ेगा what do you understand by laboratory method in science teaching write the merits and demerits of this method or what is problem solving method in science teaching write its merits and demerits विज्यन सिक्षन में परियुक्साला वीधी से आप क्या समझते है इस वीधी के गून एवन दोसों के विवेचना करें अत्वा विज्यन सिक्षन की समय से निराकरन वीधी क्या है इसके गून वा दोस लिखे टू नमर को से दिख लेते हैं prepare a detailed lesson plan on any topic of science textbook of class 5 और explain elaborately the meaning and nature of science कक्षा 5 की विज्यन पुस्तक के किसी परकरण पर एक बिस्तित पार्ट योजना तयार करे यानि lesson plan जरूर आपको करें जाएगा और exam के time हम आपको तयारी भी करवाएंगे ठीक है टेंसन नहीं लेना है अत्वा विज्यन का आर्थ परकृति के अविस्तार से समझाएं ग्रूप A में क्या question था इन में से कोई भी दो में से एक सवाल एंसल लिखना पड़ेगा तीन चार में से बल क्या है बल कि कितने परकार है वनन करें question 4 what is magnet explain the nature, types and properties of magnet चुमबक क्या है चुमबक की परकृति, परकार और गुनों का वनन करें रिखे इसमें तीन question आए है तीन में से कोई भी एक एंसल लेपको लिखना पड़ेगा गुरूप एसे what do you mean by energy describe its different forms उर्जा से आप क्या समझते है इसके विविन रूपों का वनन करें group B what is change explain the differences between physical and chemical change परिवर्तन क्या है भौतिक और राशानी परिवतन में अंतर इस्पष्ट करें question number 7 is what are metals and neon metals explain their properties धातू और अधातू क्या है इनके गुनों का वनन करें question number 8 what is allotrophy name that two allotrophies of carbon explain the properties and uses of diamond अपर रुपता किसे कहते है कारवन के दू अपर रुपों के नाम लिखे बताए हीरा के गुन इबंग उपयोग को इस्पर्ष्ट करें तो यह तीन यहाँ पर भी आया हुआ है कोई भी एक सवाल का अंसा लिखना पड़ेगा यानि सेशन दोहरा ठाटा बीस में थोड़ा ज्यादा कोशिन दिया था question number 9 what do you understand by balanced diet explain question number 10 what do you mean by photosynthesis discuss परकास translation से आप क्या समझता है question number 11 explain the human respiratory system with well-leveled diagram मानव शरीर में स्वासन तंत्र का नामंकित सचित्र वर्नन करे तो आप देख लेते हैं session 1219-20 का question विज्यान विशे से तो paper 10 3 गंटे का समय full month 60 इसमें वही rules group A में जो आपका यहाँ पर परस्ण का एक एन 2 जो है अनिवार रहेगा ठीक है परस्ण का एक में क्या है पहरे इंग्लीज में दिख लेते हैं फिर हिंदी में बताएंगे हाव इस लेवरेटरी मेथोड इस फूल इन साइंस टीचिंग राइट इस मेरिट्स और दे मेरिट्स और ठो लाइट ऑन दे यूजफूलनेस ऑफ टीचिंग एड्स राइट दे ऑब्जेक्टिव सब्टीचिंग एड्स इस साइंस टीचिंग हिंदी में देख लेते क्या था प्रियुक्सला विधि विग्यान सिक्चर में किस परकार उपयोगी है इसके गून इवें दोसों की विवेचना करें अथवा साहक सामागरी की उपयोगीता पर प्रकाश डाले विग्यान सिक्चर में साहक सामागरी का क्या उदेश है कुछ नमर दोसरा देख लेता है यह दोनुम में से आपका आनिवार है एक नमर में जो आएगा अथवा देखा दो दो को एक अचा देखना पड़ेगा दोनो परसे अग और दो जो आनिवार रहे गा प्राइमरी एजुकेशन हिंदी में दिख लेता है उस कोसल का नाम बताए जिसका विज्यान सिक्चन के दौरन आप अधी उपयोग करना चाहेंगे और कौन सी भी दिखा समझाए क्यों और कैसे अथवा प्रास्मिक सिक्चा में सिक्चाओ के तयारी क्या आवशकता है यह के उठाना पड़ेगा जैसे यहाँ पर देखिए वाट इस अन्बैलेंस फोर्स वाट इफेक्ट इस प्रोड्यूस्ट वेन इट इस अप्लाइट वाने बॉड़ी राइट और डिफाइन यूनिट ऑफ फोर्स असंतुलित बल क्या है जब किसी बस्तू पर लगता है त ग्रिज्ब की सहता से व्याख्या करें ग्रूप C में दिख लेते हैं फाइब नमबर में यह फ्यूल मस्ट भी आइडियल एक्स्प्लेंट इस स्टेट्मेंट वाट इस दा कंडिशन फॉर यह फ्यूल टू बी आइडियल डिसकस एक इंधन को आदा सोना चाहिए इस कथन क को इसपश्ट करें इंधन को आदा सोने की क्या सत्थ होती है वरन करें वाट इस कम ब्यूस्टन करियें वाट इस दा इंपोर्टेंस ओफ यार इनीट एक्स्प्लेंट रैपीड कंबिश्टन सेल्फ कंबिश्टन एंड एक्स्प्लोसिफ इग्जैंपूल्स देहन क्या है तीरवे देहन, सौत देहन और 20 फोटक उधारन देहसाइद इसपश्ट करें अगला है दिखलेते हैं वाट इस वाटर पॉलिशन डिसक्राइब द इफेक्स ओफ वाटर पॉलिशन सजेस्ट हाव तो कंट्रूल इट जल्परदूशन क्या है जल्परदूशन के प्रभाव क इसे किस पर का नियांतित किया जा सकता है सुझाओ दे विध यह फफ ऑफ हाइड्रोजा डायग्राम राइट डिफरेंस वीटूड प्लाइंड अनिमाल सेल्स पॉध्य पॉध्या कोशिका जद्दूशिका गंतर सजीत इसपर्स करें तो यह रहा प्रिवास त्री आसका को सब्सक्राइब डिस्क्रेशर में लेंक है आप लोग मिल जाएगा मिलता है नेक्स दोड़े में तुब तक लिए शुक्रिया